आज हम डिसकस करेंगे मातन की विद्या किसी भी वस्तु को मातने की जो विद्य है उसके बारे में आज हम डिसकस करते हैं तो मारलो यह पैन है इस पैन की अपने को लंबाई नापनी है तो कौन ची विद्य से नापने हैं तो देखो, दो वीदिया होती है, एक होती है, परतेक्स लिभी, जिसको हम टारेक्ट मैटर्ड बोलते हैं, इंग्लिस में, डारेक्ट मैटर्ड, दूसरी होती है, आप परतेक्स लिभी, जिसको हम कहते हैं, इंग्लिस में है, इंग्लिस में द्रकाथ क्या होता है, इंडारेक्ट मेजर करनी है, तो आप डारेक्ट नाप सकते वो अप इसे टेप लोगे, और उसें आप मेरी हाइट आप मेजर कर सकते हो नाप सकते हो अगर मैंने आपको बोला कि यहां से और चंदर्मा की दूरी नापो तो उसके लिए आपके पास इतना बड़ा कोई स्केल तो होगा नहीं जिससे कि आप यहां से रखो चंदर्मा तक पहुंग जाए तो वो डारेक्ट हम मेजर करेंगे तो उस विदी का कहते हैं एफ रखीक्स सकते हैं जिसमें नहीं नाप सकते हैं तो पाववट बड़ रूंदी डूंदी रstar हैं तो पिर्ट्वी से चंद्रमा की दूरी या पिर ज्रहय यल्पारी की दूरी ये अगर अपने वो नापनी है तो उसके लिए हम एपर्टेक्स विदी का उप्योग करते हैं और उसमें भी उस विदी का नाप है लंबन विदी इस विदी की साहिवा से हम पिर्ट्वी से चंद्रमा तारे और जो ग्रै हैं उनकी दूरियां आसानी से नाप करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह जो लंबन होता है जिसका मिनिंग क्या होता है तो समझते हैं इसको लंबन लंबन की में सबसे पहले हम डिसकस करेंगे लंबन के बारे में तोड अलेक्टोंड से आफिए यह पैरलेक्स में तर आप इफ ट्राइज बशी हई पर पहले है तो लंबन का क्या मिनिंग है इसको समझते हैं पेली लंबन विभाएक हैं आप पर यह पैन है इससको आप अपनी आपको बंद रखना तो आपको लगेगा की पैन एक बार आपको इधर दिखेगा दूसरी आप से देखोगे तो यह थोड़ा चेज होता हुआ नजर आएगा आपको इसकी स्थी तो इसको हम कहते हैं लंगबन इसको होता है इसलिए होता है जब इस पैन को मैं इस वाली हम देखें तो दृष्टी रेखा जो बनेगी वह ऐसे बनेगी यह वाली और इस वाली यहां से दब देखेंगी तो दृष्टी रेखा यह बनेगी तो पैन की जो इसको हम कहते हैं लंबन अब लंबन मिदी को समझते हैं कैसे इससे हम बड़ी दूरियां नाप सकते हैं बास करते हैं लंबन मिदी मान लेते हैं यह अपनी तर्च्वी है धर्टी माता और इससे उस दूरी पर यह कोई ग्रह है यह सारा है यह जंदर्मा है इसको पी से लिख लेते हैं इसकी दूरी नापनी है फिर्ट्वी से तो हम क्या करते हैं फिर्ट्वी पर दो अलग लग बिंदूं से यह है और दूसरा बिंदू यह है इसको एक बार A से देखेंगे और दूसरी बार B से देखेंगे एक चार यहां से देखेंगे तो जो द्रश्टी देखा बनेगी ऐसे होगी और यहां से देखेंगे तो ऐसे होगी इन दोनों के बीच का कौन हम आसानी से नाच सकते हैं तो मानलों यह कौन है आलपा और एक डौनों बिंदों की दूरी भी क्योंकि यह ग्याद याद करना है तो मान लिते हैं यह ग्याद करना है तो यहां पर देहान से देखना यह जो दूरी है पिर्फ़ी से ग्रहकी यह काफी बड़ी होगी as compared to इन दोनों मिंदों की दूरी यह दोनों मिंदों पिर्फ़ी बड़ी हैं यह तो पास-पास ले सकते हैं महासानी से तो S की दूर वैल्यो होगी यह बहुत बड़ी होगी as compared to B तो S का जो मान है यह B की दूर्ला में काफी बड़ा होगा इसका मेनिंग क्या है कि जो डाइग्राम होगा कुछ इस टाइप से आप बना सकते हैं यह दूरी तो काफी बड़ी है और यह दूरी काफी चोटी है तो इसको हम समझने के लिए कुछ इस टाइप से बना सकते हैं यह बहुत बड़ी है इसकी तुला में तो इसका मतलग यह होगा आप देखो अगर हम यह दूरी S के लिए और था alpha यह दूरी थे B अगर हम S कि जा का एक वर्द बनाएं जिसका एंदर है पी तो यह बड़ कुछी साइब से बनेगा तो यह दूरी छोटी होने के कारण इसको हम चाप मान सकते हैं हम वर्द की यह दूरी जो B है इसको हम एक चाप मान सकते हैं तो देखो यह तो होगी तिर्जा और यह हो गई एक चाप और यह है कौन अब अपने को कौनला पता है कि जो कौन होता है कौन को हम लिख सकते हैं चाप बटे में तिर्जा नहीं आ रहा है यह पड़ा होता है कि जो कौन होता है होता है चाप बटे में तिर्जा यहां पी जो कौन है अलपा इसको हम लिखतेंगे चाप अपनी बी बटे में तिर्जा अब अपने को मान जो व्यात करना था चाप बटे में तिर्जा तो चाप तो है अपनी बी और तिर्जा है एस यहां से जो बी है कि उसको हम लिख सकते हैं एलपा इंटू एस तो यहां पर जो यहां से एस को हम लिख सकते हैं देखो आपको आपको रेडियन में लेना है कि रहे हैं डिख्री को रेडियन में कैसे करनोड करते हैं। यह देखो होड़ा सा नुमे डिक्कत ही आई 164 डिख्री का मतलब होता है पाई डमीएं तो एक डिगरी का मतलब हो जाएगा थैगाथ फैस्वाइं 180 टू आप डिगरी की जगे पाई बड़ा है 180 पुट कर सकते हो तो रेडियन में करनोट हो जाएगा तो इस साइब से हम अग्यातुरी याद कर सकते हैं